अब खुश हो?
खुशी मेरे चेहरे से नहीं दिख रही था बोला बोलना आता था और आज देखो मैंने खीरे की फ़सल तैयार कर रखी है।
बिल्कुल।
और जो लोग ये बोल रहे हैं ना ट्यूबवेल की ट्यूबवेल के पानी में खीरा नहीं है, ट्यूबवेल का पानी मेरे नहर नहीं लगती कहीं भी। और ट्यूबवेल में खाली दो नोजल का पानी है, ओनली दो नोजल का।
हम्म हम्म। हम्म हम्म समझ गया।
वो सामने टंक दिखाई दे रहा है, उसमें पानी डालता हूँ, ठंडा करता हूँ और इसमें लगाता हूँ।
तो ये है आइजन फेस्टा कंपनी का खीरा। 21 दिन की फ़सल हुई है और 21 दिन के अंदर इसके अंदर जो निपटान है, जो फ्लावरिंग है, वो आनी शुरू हो गई है। खीरा बनना स्टार्ट हो गया है। यूँ
हम्म, पर पत्ता का लिपटाना है दो खीरा।
पर पत्ता के गैल दो खीरा बनना शुरू हो गया।
बनना शुरू है, आप देख सकते हो।
और किसान ने अब इसकी धागा बंधाई है, वो शुरू कर दी है। 21 दिन के अंदर बहुत बढ़िया ग्रोथ लेके चला है और अब तक इसके अंदर कोई खुराक नहीं दी गई है। दोस्तों, खीरे की फ़सल में ये रोग आया था, वायरस आया था और इसको रोकथाम के लिए नीम ऑयल दस हज़ार पीपीएम एक स्प्रे की है और देखो वायरस ख़त्म हो गया है। अब इसके अंदर कोई शिकायत नहीं लग रही है और ऊपर का फुटाव है वो अच्छा हो रहा है।
ये देखो ऐसे, ये देखो खीरे की फ़सल में वायरस इस मौसम में बहुत ज़्यादा आता है।
हम्म हम्म।
प्रत्येक पौधे में ऐसा है, इस प्रकार से आया था। ये देखो आप इस पौधे को देखो, इसी प्रकार से इसमें आया था। अब क्या है, दस हज़ार पी पी एम नीम ऑयल की और क्यूरेक्स मिला के तीन स्प्रे की थी। अभी पौधा बिल्कुल स्वस्थ है, बट ये देख पत्ता है ना, ये छन गया है इसका वायरस के कारण।
हाँ हाँ बिल्कुल। और ऊपर का जो ऊपर की ऊपर की जो कुप्पल है वो बढ़िया हेल्दी निकल गया है।
बिल्कुल ऊपर की आप ही है ना, ये देख सकते हो इसमें कितनी बढ़िया फूट है, बट फ्लोरिंग भी कितनी अच्छी से हो रही है।
पर पत्ते के गैल दो खीरे लगने शुरू हो चुके हैं। पंद्रह दिन बाद में हार्वेस्टिंग शुरू हो जाएगी।
सभी किसान भाइयों से एक ही अनुरोध है, एक खीरे की फ़सल में सिर्फ़ एक ध्यान रखें, जैसे ही वायरस आता है तो एक हमारे यहाँ धारणा है खीरे का वायरस नहीं टूटता, तो फिर क्या करते हैं, रसायन की स्प्रे करनी शुरू कर देते हैं। ऐसा मत करो, सिर्फ़ और सिर्फ़ दस हज़ार पी पी एम नीम ऑयल और क्यूरेक्स दोनों मिला करके तीन स्प्रे निकाल दो, दो दो दिन के फासले से, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा।
हम्म हम्म।
ये पौधा आपके सामने है और ये पूरी फ़सल भी आपके सामने है,
संद बिल्कुल संदीप भाई, अगर आप इसके ऊपर वायरस का ध्यान नहीं रखते, यानी एक दो दिन लेट हो जाते, तो आपकी पूरी फ़सल बर्बाद हो चुकी होती है अब से पहले।
कुछ भी नहीं था इसमें, बिल्कुल ज़ीरो हो जाती है। इस मौसम में खीरा लगाने का सबसे बड़ा दिक्कत ये है इस मौसम में, मैं आपको रियल बता दूं, मैं महेंद्रगढ़ डॉक्टर कृष्ण यादव से बीज लेने गया था, उसने मेरे को मना कर दिया मेरे पास बीज नहीं है।
हम्म हम्म। अच्छा।
मेरे को कुदरती निगाह चला गया, मैं डॉक्टर साहब बीज तो है, दे क्यों नहीं रहे? बोले भाई साहब बीज है, लेकिन आपको इसलिए नहीं दे रहा हूँ, आप जैसे ही मेरे से बीज लोगे आप जाते ही लगाओगे। और इस मौसम में ह्यूमिडिटी ज़्यादा है,
हम्म
मौसम में ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, जैसे ही ग्रो पौधा उगेगा, जर्मिनेशन लेगा, वो वायरस पकड़ेगा और वायरस से पूरी फसल खत्म हो जाएगी। खीरे का महँगा बीज है, आपको नुकसान हो जाएगा, इसलिए नहीं दे पा रहा हूँ। मैंने जैसे भी रिक्वेस्ट करके उसको गोलीबाजी दे के मैं नहीं करूँगा जल्दबाजी, लेकिन हुआ भी वही।
हम्म हम्म
मैंने आते ही क्या किया, दो पाँच दिन वेट किया, बारिश थमी तो थमी नहीं, जग पड़ी नहीं, और मैंने लगा दिया।
हम्म
लगाते ही साथ इसमें पहले तो आया था क्या फंगस, जैसे ही पौधा जर्मिनेशन लिया, बिल्कुल दो दो पत्ती था ना, ये देखो दो दो पत्ती, ये आप देखो इन पीलापन है, ठीक है, इन पे फंगस आया।
हम्म हम्म हम्म। फंगस का अटैक हो गया। हम्म हम्म।
मैंने मेटालैक्सिल की ड्रिचिंग कर दी इनमें, मेटालैक्सिल पानी में डाल के, हाँ वो वो फंगस टूट गई।
हम्म टीचिंग कर दी। हम्म
फंगस टूटने के बाद में देखो ये ऐसे वायरस आया, और ये वायरस है ना, ये देखिए दोबारा ये ये पौधा लगाए हुए दो पौधा, ये फंगस से खत्म भी हो।
हम्म ये दो खत्म हो गए थे। तो ज़्यादातर अगर ज़्यादा वायरस आ जाए तो वो पेड़ उखाड़ के बाहर फेंक दे।
मत फेंको,
हम्म हम्म। तो?
मत फेंको, टूट जाता है। अब ये देख लेना आप, इसको मैं ज़्यादा तो नहीं कर सकता, दो या तीन दिन में दे, देख लेना, इसी प्रकार हो जाएगा।
हम्म
ये जो पत्ते हैं ना, ये तो इसके ऐसे छलनी हो जाएंगे, बाकी ये जो फूट है ना, ये बिल्कुल क्लियर आ जाए।
हम्म हम्म। बिल्कुल। ऊपर की ग्रो नेचुरल बढ़िया तरीके से ले लेगा।
हाँ नेचुरल चल जाएगा। क्योंकि ये है ना, एक एक आधा पौधा कैसे रहता है क्या, मतलब किसान भी जल्दबाजी में स्प्रे कर देता है।
हम्म। हम्म हम्म।
मतलब कि नीम ऑयल और कोरेक्स ऐसा नहीं है कि स्प्रे ऐसे करते चलो, पत्ते पौधे को बिल्कुल भिगो दो उससे, हाँ बिल्कुल टूटता है, इसकी गारंटी है।
अच्छा।
आप देखो एक कोई मात्र इसमें कोई बीस तीस पौधे मिलेंगे आपको ऐसे, नहीं तो पूरा टूट क्लियर हो चुका है, आप देख लो।
हम्म भाई आप खेती का इतना नज़दीक कौन था हमने भी बेरो है। एकदम तो नज़दीक आया एकदम तो नज़दीक आके एडवांस जानकारी ले ली। उनको के राज?
भाई साहब आपको रियल बता दूं, सबसे बड़ा तो धन्यवाद मैं देना चाहता हूँ मंत्री जी को, जो हमारे लोहारू जैसे एक पेवर बैरानी भी नहीं, मरुस्थल एरिया बोल दो, मेरे पास पानी की बिल्कुल सुविधा नहीं है।
हम्म हम्म। हम्म बिल्कुल।
और जो लोग ये बोल रहे और जो लोग ये बोल रहे हैं ना ट्यूबवेल की, ट्यूबवेल के पानी में खीरा नहीं है, ट्यूबवेल का पानी मेरे नहर नहीं लगती कहीं भी। और ट्यूबवेल में खाली दो नोजल का पानी है, ओनली दो नोजल का।
हम्म हम्म। हम्म हम्म समझ गया।
वो सामने टंक दिखाई दे रहा है, उसमें पानी डालता हूँ, ठंडा करता हूँ और इसमें लगाता हूँ, ठीक है।
अच्छा।
ये तो थी मंत्री साहब ने चलो अच्छा काम किया
बढ़िया है वो तो चलो सभी होते हैं वो तो।
भी, बगैर पानी ये ज़मीन मेरी खाली पड़ी रहती थी, ये उसने योगदान दिया।
हम्म हम्म।
फिर मेरा संपर्क हुआ बागबानी विभाग के,
काम मिल गया तुझे। अच्छा।
लोहारू में कार्यरत हैं रविंद्र फौजी, सोमवीर फौजी, मैं उनका तहे दिल से स्वागत करता हूँ, जो मेरे जैसे एक भोले भाले इंसान जिसको बाजरा नहीं बोना आता था, बाजरा नहीं बनाता था, और आज देखो मैंने खीरे की फसल तैयार कर रखी है।
हम्म हम्म। हम्म बोले नहीं एडवांस एडवांस।
डॉक्टर किशन यादव से भी मिलवाने वाले वही हैं, और एक दो डॉक्टर को और भी बता दूंगा, मतलब जितने भी इसके मतलब जानकार हैं सभी का संपर्क मेरे उन्होंने नहीं
बिल्कुल भाई। हम्म हम्म। अब खुश है ना? खुश हो।
खुशी मेरे चेहरे से नहीं दिख रही दादा।
<laughs> बिल्कुल चेहरा दिख रही है। क्या कहना चाहोगे बागवानी में खेती करे तो कौन सी चीज को एक ध्यान रखा बस छोटो सो एक संदेश दे दो बाद में अपना वीडियो खत्म करा।
बागवानी की खेती करो तो भाई दो, दो ही चीज का ध्यान रखो, खीरा ही फसल लगाओ तो खीरे के ऊपर तो वायरस आवा है, खाली दो चीज रख लियो, ज्यादा जरूरत है कोनी के तो वायरस आओगी और के फंगस आओगी।
हम्म हम्म। हम्म
मेटालैक्सिल की स्प्रे मार दो सब सस्ती और एक जैविक एक ऐस कहाँ पी, और दूसरा अपना नीम ऑयल की स्प्रे काटी जाओ कि मेरे को नहीं आवा है,
हम्म हम्म। खच के रखो
वह ध्यान रखो।
और फॉलो करके रखो भाई। मैं आपका दोस्त भीम भारद्वाज, Farming King किसान आवाज। दोस्तों जुड़े रहे।